StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज एक और बड़ा दिन है इसरो के लिए और साथ ही साथ पूरे भारत के लिए, क्योंकि जब से चंद्रयान थ्री का सक्सेसफुल मिशन हुआ है, लैंडिंग कराई गई है, उसके बाद से आप देख रहे हैं किस तरीके से लोगों के अंदर एक अलग उत्साह है। भारत में जो लोग हैं जो शायद पहले कभी भी स्पेस के बारे में ना सुनना चाहते थे, ना उसके ऊपर ध्यान देते थे, आज लोग काफी इंटरेस्ट लेने लग गए हैं। लोग उसके बारे में जानना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि आखिरकार इसरो का अगला मिशन कौन सा है। तो देखिए यहां पर aditya l1 mission, इसको लेकर मैंने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बनाया था दो तीन दिन पहले, लेकिन आज मैं आपको इसके अंदर बात करूंगा कि aditya l1 mission exactly जाएगा कहां पर, मतलब कि क्या ये सूरज को टच करेगा, या फिर मैं आपको इस वीडियो में यह भी बताऊंगा कौन सा वो मिशन था जो सूरज को टच किया था, मतलब कि सूरज के सबसे करीब जाने वाला मिशन जो अभी भी चल रहा है वो कौन सा है। वो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा ताकि aditya l1 के बारे में आपकी जानकारी और बढ़ सके और कई सारी चीजें हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखना है, अगर आप UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और एक ऐसा बैच चाहते थे जिसमें प्रीलिम से लेकर Interview तक की सारी तैयारी कराई जाए, मेंस की भी तैयारी कराई जाए, तो सिंपली ये जो तीन लाइव बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे वेबसाइट ऐप पर जाकर। कमेंट सेक्शन में भी इसका लिंक है, यूज करिएगा कोड वहां पे अंकित लाइव, ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं वो आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए पिछले एक दो दिन से लगातार इसरो के द्वारा अलग-अलग पिक्चर्स रिलीज किए जा रहे थे, मतलब लॉन्चिंग के जस्ट पहले ये जो आप देख रहे हो ना रॉकेट, ये है बेसिकली सी फिफ्टी सेवन। और मैं आपको बता दूं पीएसएलवी का जो पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होता है, इसका फिफ्टी नाइन्थ मिशन है, लेकिन ये जो रॉकेट का नाम है ध्यान रखना है आपको, this is C fifty seven. तो इस तरह के पिक्चर्स रिलीज किए जा रहे थे इसरो के द्वारा कि यहां पर जो aditya l1 mission है उसमें कोई भी डिले नहीं है, सब कुछ सही तरीके से चल रहा है, जो भी टेस्टिंग है, रिहर्सल है, वो सब कुछ हो चुका है और इसको बेसिकली यहां पर लॉन्च करने के लिए ले जाया जा रहा है। एंड I am sure कि जब तक ये वीडियो रिलीज होगा, जब तक आप ये देख रहे हो, मेरी आवाज को सुन रहे हो, तब तक ये मिशन भी ऑलमोस्ट लॉन्च हो ही चुका होगा। ठीक है, यहां पर अब सबसे पहला क्वेश्चन ये है जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आखिरकार ये जो aditya l1 mission है वो कहां पर जाएगा। देखिए जैसे चंद्रयान थ्री मिशन में आपने देखा होगा, यहां पर जो शिव शक्ति पॉइंट है जहां पर ये लैंडर लैंड किया, वो तो चांद की सतह पर लैंड किया था, उसके सरफेस पर लैंड किया था। तो क्या aditya l1 जो मिशन हम भेज रहे हैं, क्या वो भी सूरज के ऊपर लैंड करेगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। देखो अभी के लिए तो ये पॉसिबल नहीं है उसको लैंड कराना, क्योंकि कोई भी ऐसा मिशन नहीं है जो उसके ऊपर अंदर लैंड कराया हो। हाँ, वो सबसे नजदीक गया है, उसके आउटर सरफेस को छुआ है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा।
लेकिन ये जो aditya l1 mission है इसको बेसिकली लाग्रेंज पॉइंट पर प्लेस किया जाएगा। अब मैं आपको थोड़ा सा अच्छे से डिटेल से समझाना चाहता हूं, इसके डिस्टेंस वगैरह को समझाना चाहता हूं। देखो जैसा कि आप देख सकते हो ये सूरज है और यहां पर पृथ्वी है। पृथ्वी के इर्द गिर्द आपको पता ही है इसके ऑर्बिट में यहां पर जो चांद है, जो नेचुरल सैटेलाइट है, वो चक्कर लगाता रहता है। लेकिन उससे भी ज्यादा डिस्टेंस में ये जो एल वन पॉइंट यहां पर आप देख रहे हो, ये जो एल वन पॉइंट है वहां पर हम ये जो अपना स्पेसक्राफ्ट है उसको, उसको वहां पर रखेंगे, मतलब स्पेस में ही उसको रखा जाएगा। अब ये एल वन पॉइंट की खास बात क्या है, सिंपल सी चीज है कि यहां पर जो दो बॉडीज हैं, अब ये दो बॉडी कौन सी हैं, एक हो गया सूरज और दूसरा हो गया पृथ्वी। तो दोनों के ग्रेविटेशनल पुल की वजह से यहां पर जो दोनों का मास है उसको एक तरह से बैलेंस करता है, ये जो पॉइंट है वो उसको बैलेंस करता है और हमारा जो स्पेसक्राफ्ट है वो हमेशा के लिए वहां पर प्लेस हो सकता है। मतलब कि ये जो चीजें हैं वो हमेशा वहां पर रहेंगी, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जैसे जैसे पृथ्वी मूव करती रहेगी वैसे वैसे ये जो एल वन पॉइंट है वो भी मूव करता रहेगा, मतलब हमारा जो स्पेसक्राफ्ट है वो भी इस तरह से मूव करता रहेगा। इससे फायदा क्या होगा कि हमें ना तो कोई फ्यूल यूज करने की जरूरत है, वो आराम से चक्कर लगाता रहेगा ऐसे ऐसे चलते हुए, ठीक है। अब इसका फायदा यह होगा कि 24/7 बिना किसी रुकावट के वो सूरज को देख पाएगा, उसको स्टडी कर पाएगा, यही चीज है। लेकिन इसमें भी इंटरेस्टिंग चीज समझिए, मतलब अभी भी लोग, कई लोग सोच रहे हैं कि आखिरकार ये जो मिशन है क्या वो सूरज के एकदम नजदीक चला जाएगा। देखो लैंड तो नहीं करेगा, ये साफ बात है। क्या ये नजदीक जाएगा? बिल्कुल भी नहीं। मतलब कि आप समझिए यहां से धरती से, पृथ्वी से सूरज का डिस्टेंस कितना है आप मुझे बताइए। It is around 150 million kilometre. सोच के देखिए, इट इज 150 मिलियन किलोमीटर पृथ्वी और सूरज का डिस्टेंस। अब ये जो एल वन पॉइंट है दोस्तों, क्या आपको पता है कितना उसका डिस्टेंस है? उसका डिस्टेंस है जस्ट 1.5 मिलियन किलोमीटर। आप समझ रहे हो, मतलब ये पृथ्वी के बहुत नजदीक है। मतलब कि जितना पृथ्वी और सूरज का डिस्टेंस है उसका जस्ट 1% डिस्टेंस ही ये कवर करेगा। हाँ, जो चांद है वो ध्यान रखिएगा, चांद का डिस्टेंस है लगभग, अ, three lakh eighty four thousand kilometre के आसपास धरती और चांद का। लेकिन ये कितना है? 15 लाख किलोमीटर। मतलब कि चांद का जो डिस्टेंस है धरती से उससे 4 गुना ज्यादा डिस्टेंस में जो एल वन पॉइंट है वो देखने को मिलेगा। लेकिन अगर हम इसको कंपेयर करें सूरज के डिस्टेंस से तो कुछ भी नहीं है, इट इज जस्ट 1%। मैं आपको यह समझाना चाहता था कि यहां पर सूरज के बिल्कुल भी ये नजदीक नहीं जा रहा है। लेकिन खास बात ये जो मैंने आपको बोला वो ये है कि इस पॉइंट पे रहने से क्या होता है कि सूरज को हमेशा के लिए 24/7 बिना किसी रुकावट के आप उसको ऑब्जर्व कर पाओगे। तो हमें हर एक चीज की जानकारी जो भी यहां पर जुटाना है वो हम कर सकते हैं। और ये लॉन्च भी कैसे होगा, जैसा कि आप देख सकते हो पृथ्वी से इसको लॉन्च होगा और पृथ्वी के पहले ये ऑर्बिट में रहेगा, अपना जो एक्सेलरेशन है उसको बढ़ाने की कोशिश करेगा और फिर इसको एल वन पॉइंट में इस तरह से भेजने की कोशिश की जाएगी। ये जो आप देख पा रहे हो ये है आपका एल वन पॉइंट और यहां पर इस तरह से भेजेगा। और इसमें लगभग दिन के आसपास लगेंगे। अब आगे चलकर इसरो यहाँ पर बताएगा, अपडेट करेगा कि एग्जैक्टली अब कितना दूर पहुंचा, क्या हुआ, लेकिन लगभग लगभग 120 दिन लग जाएंगे ये यहाँ पर पहुंचने में। और ये आप देख सकते हो, ये जो स्पेसक्राफ्ट की हम बात कर रहे हैं वो कौन सा है। देखिए जब ये जा रहा होगा रास्ते में तो ये स्पेसक्राफ्ट कुछ ऐसा दिखेगा, इस तरह से। इसका जो सोलर अरे है ये फोल्डेड है, लेकिन जब ये एल वन पॉइंट पर पहुंच जाएगा तो इसके सोलर अरे को इस तरह से खोल दिया जाएगा, ये जो आप देख पा रहे हो, ताकि इसके अंदर जो पेलोड वगैरह लगे हैं, इंस्ट्रूमेंट लगे हैं, वो वर्क करना स्टार्ट कर दें। यहां तक आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब क्वेश्चन ये है कि अगर ये नजदीक भी नहीं जा रहा है तो क्या कोई ऐसा मिशन है जो सूरज के एकदम नजदीक गया हो? जी हां, मैं आपको बता दूं, दिसंबर 2021 में इतिहास में पहली बार कोई ऐसा स्पेसक्राफ्ट था जो सूरज के बहुत नजदीक गया था, ऑलमोस्ट आप कह सकते हो सूरज को टच कर लिया था। अब ये कौन सा है? ये है नासा का पार्कर सोलर प्रोब। ये आपको ध्यान में रखना है, नासा का पार्कर सोलर प्रोब जो है वो इनफैक्ट अभी भी सूरज के चक्कर लगा रहा है। मैं आपको आगे दिखाऊंगा, लेकिन मैं आपको बता दूं इसका डिस्टेंस कितना है। अभी लेटेस्ट अगर आप देखोगे तो बताया जाता है कि सूरज से लगभग 7.8 मिलियन किलोमीटर, आप समझ रहे हो ना, हम जो अपना स्पेसक्राफ्ट भेज रहे हैं वो अभी सूरज से लगभग 149 मिलियन किलोमीटर दूर है, लेकिन जो नासा का सोलर प्रोब है वो सूरज के एकदम नजदीक जा चुका है। मतलब कि सूरज की सतह से लगभग सिर्फ 7-8 मिलियन किलोमीटर ही दूर है वो। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि पहली बार इसको टच किया था। अब टच क्यों किया था मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि सूरज जब हम बोलते हैं ना, सूर्य की जब हम बात करते हैं तो इसका जो आउटर, सबसे आउटर वाला पार्ट है उसको कहा जाता है कोरोना। मतलब कि इसका जो रेज वगैरह इस तरह से निकल रहा है ना, उसकी हम बात कर रहे हैं कोरोना। तो मतलब कोरोना को ऑलमोस्ट वो एंटर कर चुका था, जो कि बहुत ज्यादा गर्म होता है। अब आप में से कई लोग पूछेंगे कि इतना गर्म होता है तो उसके नजदीक कैसे चला गया। ये देख रहे हो ना आप, यही है आपका नासा का सोलर, पार्कर सोलर प्रोब। अब इसके आगे अगर आप देखोगे इस तरह से थर्मल शील्ड इसके अंदर लगाया गया है जो कि 8 फीट डायमीटर का है। और अगर हम इसके थिकनेस की बात करें, इट इज 4.5 इंच थिक, मतलब कि 4.5 इंच जितना थिक है ये कार्बन कंपोजिट से ये बना है इसका आगे वाला पार्ट, ताकि ये क्या करता है, आगे ये जो पार्ट है वो पीछे वाले इंस्ट्रूमेंट को प्रोटेक्ट करके रखता है। इस तरह से सोलर एरे वगैरह निकाल दिया जाता है, क्लोज कर दिया जाता है। तो ये चीज आपको देखने को मिलेगा कि आगे इसका शील्ड लगा हुआ है क्योंकि सूरज की रोशनी और सूरज की जो गर्माहट है वो बहुत ज्यादा है, वो अपने आप में रोकना बहुत मुश्किल है। खैर ये अभी भी वर्क कर रहा है। अब आप में से कई लोग सोचेंगे कि ये अभी है कहाँ। देखो ये आप देख रहे हो ना, इससे आपको चीजें समझ में आ जाएंगी कि जो पार्कर प्रोब है, पार्कर सोलर प्रोब, वो लगातार सूरज के ऐसे ऐसे चक्कर काटता रहता है, मतलब कि सूरज के नजदीक जाता है फिर ये दूर चला जाता है। और आप देख रहे हो, मैं आपको बता दूं अभी रिसेंटली बताया जा रहा है ये वीनस के करीब है, वीनस के करीब है, और बहुत जल्द वापस से ये सूरज के काफी करीब जाने वाला है। कितना करीब? ये सूरज की सतह से लगभग 6.16 मिलियन किलोमीटर होगा। और सिर्फ यही नहीं, मैं आपको बता दूं आगे चलकर जून 2025 में जो पार्कर सोलर प्रोब है वो आपका बहुत तेजी के स्पीड में सूरज की तरफ आगे बढ़ेगा। और ये कितना स्पीड होगा इसका मैं आपको बता दूं, six lakh ninety two thousand kilometre per hour. मतलब मैं अगर आपको बोलूं कि दिल्ली से लाहौर जाना है तो दो सेकंड में आप चले जाओगे। इतने तेजी के स्पीड से ये आपका जून 2025 में एंटर करेगा सूरज के एकदम ऑलमोस्ट करीब में, एकदम अंदर आप कह सकते हो, ठीक है। तो ये लगातार इस तरह से अभी भी ये जो पार्कर सोलर प्रोब है वो चल रहा है और कई सारे इंफॉर्मेशन ऑलरेडी नासा को वो भेज चुका है। खैर अगर हम अपने मिशन की बात करें, aditya l1 mission की बात करें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पर मैं आपको बता दूं करीब सेवन ऐसे पेलोड लगाए गए हैं जिसके माध्यम से हमें यहां पर कई सारी जानकारी मिलेगी। वैसे मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं कि एक्स इसरो के जो साइंटिस्ट हैं, इनका नाम है डॉक्टर वाई एस राजन। आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है, इनको ऑलरेडी पद्म श्री अवार्ड भी मिल चुका है 2012 में, and he was also co author with APJ Abdul Kalam. आपको पता है ना कि एक बुक है India 2020 a vision for the new millennium, ये एपीजे अब्दुल कलाम में लिखी थी, लेकिन उनके जो को ऑथर थे वो यही थे डॉक्टर वाई एस राजन। तो उन्होंने यहां पर बेसिकली बताया है कि ये जो aditya l1 mission है ये कोई अभी रिसेंट का नहीं है, ये पंद्रह साल से चल रहा है। पंद्रह साल पहले 2008 में हमने इसके बारे में सोचा था, लेकिन उस समय हमने ये कहा था कि इसको अर्थ के नियर अर्थ ऑर्बिट में ले जाया जाएगा, मतलब पृथ्वी के जस्ट 800 किलोमीटर अबव, 800 किलोमीटर अबव ले जाया जाएगा और वहां से सूरज को ऑब्जर्व करने की कोशिश की जाएगी। लेकिन वो तो अब नहीं है, अब कितना हो गया है, अब है 15 लाख किलोमीटर, मतलब इतना हम ले जा रहे हैं, लाग्रेंज पॉइंट की तरफ ले जा रहे हैं ताकि और अच्छे से हम उसको स्टडी कर सकें। खैर जो मैं आपको बता रहा था ना कि इसके अंदर टोटल सेवन पेलोड लगे हुए हैं। अब ये सात पेलोड में मैं आपको शॉर्ट में बता दूं कि इसमें से जो चार पेलोड हैं, जो वो स्पेसक्राफ्ट जा रहा है, वो चार पेलोड डायरेक्टली सूरज को ऑब्जर्व करेंगे, सूरज को वहां पर डेटा कलेक्ट करने की कोशिश करेंगे। और जो तीन पेलोड है वो लाग्रेंज जो पॉइंट है ना उसको स्टडी करेगा, वहां पर जो पॉइंट है एल वन उसको स्टडी करेगा। लेकिन इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट वाला पेलोड है इसका नाम क्या है, इसका नाम है V E L C, that is visible emission line corona coronagraphy. अब ये क्या करेगा, हर दिन जो सूरज का लगभग 1440 इमेजेस है वो सेंड करेगा इसरो को ग्राउंड स्टेशन पे। मतलब ग्राउंड स्टेशन जो है भारत के अंदर बेंगलुरु में, वहां पर 1440 जो इमेजेस हैं सन के वो हमें मिलेंगे और फिर उसकी स्टडी यहां पर करने की कोशिश की जाएगी। तो काफी कुछ है aditya l1 में, देखते हैं आगे किस तरह से चीजें हो पाती हैं, बट कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी आपको देना था एंड I hope कि आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो कि अगर हम मान लो रात में ऑब्जर्व करते हैं, रात में अगर हम आसमान की तरफ देखते हैं तो हम कैसे डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे between a star and artificial satellite. Artificial satellite और स्टार के बीच में हम कैसे अंतर बता पाएंगे? इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।